किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज प्रस्तुत है सर्दियों की फसल का भाग दो। इसमें हम आपको बताएंगे कि ताव देना क्या होता है और कैसे दें। इसे stressmanagement भी कह सकते हैं, यानी कि ताव देने का प्रबंधन करना। आइए बात शुरू करते हैं। पहला कार्य हमें ये करना है, जैसे ही हमारी सर्दियों की फसल ले चुके तो फरवरी माह के प्रथम सप्ताह में आपको अपने बाग में साफ सफाई करनी होगी, यानी पौधों के आसपास, उनकी जड़ों के पास। जैसा मैंने बताया था कि जहाँ तक पौधे की छत्रक हो वहाँ तक सफाई करनी है। यहाँ एक बात और ध्यान देने योग्य है कि ये कार्य केवल दो वर्ष और उससे बड़े पौधों के लिए है, क्योंकि दो वर्ष से पहले हमें फसल नहीं लेनी चाहिए। अब इस साफ सफाई करने के बाद में आपको पानी बंद कर देना है और मुझे आशा है कि सभी भाइयों ने पानी बंद किया हुआ होगा। इसके बाद जब हम पानी बंद कर देते हैं तो हमें जिन भाइयों ने उसके आसपास गुड़ाई कर दी है, या तो आप गुड़ाई कर दें, और गुड़ाई करने का एक तरीका है कि आप पौधे के तने से थोड़ी दूर करें, छः इंच से लेकर एक मीटर तक पौधे की आयु के हिसाब से, और फिर उसके पास गहरी जुताई कर दें चारों तरफ। अगर किसी कारणवश किन्हीं भाइयों ने नहीं की है और वो सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं तो इस समय तुरंत कर लें। तने के चारों ओर थोड़ी जगह छोड़कर अपने पेड़ के हिसाब से, और जहां तक उसकी डालियां फैली हो वहां तक काफ़ी जुताई कर देंगे। ये जुताई जितनी गहरी होगी, तीन चार इंच होगी, उतना ही अच्छा है। इससे क्या होगा, इससे जो नमी है वो सूख जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, और जो द्वितीयक जड़ें हैं जो भोजन लेती हैं वो कट जाएंगी और पौधा पूर्णतः डोरमेंट की सिचुएशन में आ जाएगा, यानी सुसुप्ता अवस्था में चला जाएगा। जब नमी सूख जाएगी और डोरमेंट की सिचुएशन शुरू हो गई तो पौधा अपनी पत्तियां गिराना शुरू कर देगा। ये हमारी ताव देने की क्रिया है और इसे ही ताव देना कहते हैं। अब इसके बाद हमें क्या कार्य करने हैं, यहाँ पर अगला कार्य करने से पहले मैं एक चीज़ का जिक्र करना चाहूँगा जो आप सबको बताना। बारिश अब की बार काफ़ी बाद तक हुई थी और इस समय कल्ले आ गए हैं, तो ये बिल्कुल सही समय है कि आप दस अप्रैल के आसपास अगर आपके पौधों में नए कल्लों का सृजन हो गया है तो आप पंद्रह परसेंट यूरिया का स्प्रे करें।
इसमें आप प्रति टंकी में एक वेटिंग एजेंट भी मिला लें। ये वेटिंग एजेंट कोई नहीं है, ये वेटिंग एजेंट सिर्फ एक शैम्पू का पाउच है। तो एक टंकी में जो हमारा एक रुपये का शैम्पू का पाउच होता है उसको भी मिला लें। इससे क्या होगा कि 25 दिन तक, 25 दिन के अंदर अंदर आपके सारे पत्ते गिर जाएंगे। आज है मान लीजिए 10 अप्रैल और 25 दिन के बाद होगी आपकी 5 मई, तो 5 मई तक सभी पत्ते गिर जाएंगे। उस समय हमें कटिंग करनी होगी, जो हम अगले हिस भाग में, भाग 3 में बताएंगे कि कटिंग हमें किस प्रकार करनी है, क्योंकि समय है अभी लॉकडाउन का पीरियड है। ये वीडियो भी मैं घर पर बना रहा हूँ जो मुझे बाग में बनानी चाहिए थी, ताकि मैं ये दिखाता मेरे यहाँ आजकल काम चल रहा है कि उनकी निराई गुड़ाई का या गहरी खुदाई का, ताकि पौधों पर पूर्ण रूप से ताव दिया जा सके, क्योंकि मेरे पौधे 2 वर्ष के हो गए हैं। निराई गुड़ाई में एक ध्यान रखिए कि आपको उम्र के हिसाब से तने के चारों ओर थोड़ी जगह छोड़नी है। उस जगह को छोड़कर जहां तक उसका छत्रक हो, टहनियाँ फैली हो, वहां पर अच्छी तरह गुड़ाई करनी है। इस तरह करनी है कि वे जड़ें कट जाएं और वहां पर सूख जाए। अब आपने ये सूख गया, अब ये पौधे में ताव देने का काम शुरू हो गया। अब हम इसे ताव को ख़त्म कैसे करेंगे, ये है दूसरा सवाल। आप 25 अप्रैल से शुरू करेंगे। देखिए जो तारीख है उनको बहुत ध्यान रखना है। अगर आप किसी काम को 5 दिन आगे बढ़ाते हैं तो उस तारीख में आपको 5 दिन छोड़कर ही अगला काम करना है। अब मान लीजिए आपने कटिंग करनी है, तो कटिंग आपको 20 से 25 अप्रैल को शुरू करनी है। अगर आपने 10 अप्रैल को छिड़काव किया है तो आप 20 अप्रैल को या 25 अप्रैल को या 1 मई को कर सकते हैं। आप 25 अप्रैल को कर लीजिए, आप 1 मई को कर लीजिए। तो आपको कट, कटिंग करनी है। कटिंग कैसे करेंगे ये हम अगली वीडियो में बताएंगे। लेकिन दूसरा काम क्या करना है, आपको उसका थाला बनाइए, उस थाले में भरपूर पानी दीजिए। एक चीज़ का ध्यान रखिए कि हो सके पानी आपके तने को टच ना करे, और अगर आपके पास ड्रिप सिस्टम है तो आप उसमें पानी दीजिए, अच्छी तरह पानी दीजिए।
पानी देकर जैसे ही हम पानी देंगे तो पौधा अपनी नींद से उठ जाएगा। इसी क्रिया को पानी रोककर पानी देने के बीच में जो हमने कार्य किए हैं उसे हम ताव देना कहते हैं, यानी stressmanagement कहते हैं। एक बार फिर समझ लीजिए, जब आपको कोई फसल लेनी है तो उसकी जो तैयारी करनी होती है उसके लिए हम पौधे को ताव देते हैं, stressmanagement करते हैं। उसके लिए हमें कम से कम एक माह पूर्व पानी बंद करना पड़ता है। अगर दो माह रखेंगे तो अच्छा होगा, ढाई माह रखेंगे बहुत अच्छा होगा। और उसकी निराई गुड़ाई करनी है जिससे कि जो दूसरी जड़ें हैं बारीक वाली वो कट जाएं। और जब हम उसे पानी देते हैं तो पौधा जाग जाता है और उसे पता है क्या करना है, और वो कल्लों का सर्जन शुरू हो जाता है जो अगले 20 दिन में शुरू हो जाएंगे। 20 दिन बाद आप देखेंगे, 20 से 25 दिन बाद कल्ले शुरू हो जाएंगे और कल्ले शुरू होने के 30 दिन बाद आपके फूल आने शुरू हो जाएंगे। तो किसान भाइयों, ये था पौधों में ताव देना। ताव क्या है मैंने ये समझाया है, और ताव कैसे देते हैं ये मैंने समझाया है। इसमें बस एक ही समस्या है कि जब हमने पानी बंद किया है और जब तक हम पानी शुरू करते हैं उसके बीच में अगर बारिश हो जाए तो नए कल्लों का सर्जन हो जाता है, और उन कल्लों को हमने कैसे हटाना है वो मैंने आपको यूरिया के छिड़काव द्वारा बताया है, जिसे हम डिफोलिएशन कहते हैं। ये जो मैंने यूरिया का छिड़काव बताया है, आप मेरी वेबसाइट पर जाते जा सकते हैं, वहाँ पर एक छोटा सा पेज लिखा हुआ है जो मैंने एक रिसर्च पेपर का, जैन साहब ने दिया था, रिसर्च पेपर का हिंदू में अनुवाद कर कर डाला है। इससे ये सिद्ध होता है कि हम बरसात की फसल को रोक रहे हैं और जितनी बरसात की फसल आनी थी उसकी काफ़ी मात्रा हमारी सर्दी की फसल में जुड़ जाएगी। इसी को हम बाहर प्रबंधन कहते हैं, जो क्रॉप रेगुलेशन मैंने बताया था। अगर बारिश नहीं होती, नए कंडों का सर्जन नहीं होता, तो पत्ते अपने आप गिरने लगते हैं। अगर पत्ते कम बचते हैं, जब आप पानी दे रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं, अगर पत्ते कम बचते हैं हाथ से तोड़ सकते हैं। लेकिन अगर बाग बड़ा है, ज़्यादा है, तो आप बेझिझक 15% यूरिया का स्प्रे करिए। तो किसान साथियों, ये था पौधों में ताव क्या है और इसे कैसे देते हैं।
अगली वीडियो में हम बताएंगे कि हमें कटिंग किस प्रकार करनी है दो साल से अधिक वाले पौधों की, जो जिसका कार्य हमें 20 अप्रैल से शुरू करना है और 15 मई तक ख़त्म करना है उत्तर भारत के लिए। तो देखना ना भूलिए अगली वीडियो। और हाँ, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में प्लीज़ लिखिए, इससे मेरा उत्साह बढ़ता है। अगर कोई कमी रही तो वो भी लिखिए, मुझे पता चलता है कि क्या छूट गया। किसान भाइयों, अभी तक मैंने कभी नहीं कहा है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक अवश्य करें, थम्स अप ज़रूर करें, मेरा साहस बढ़ेगा, मैं आपकी और मदद कर सकूंगा। और जो किसान भाई नहीं जानते, जिनको नहीं पता है, कृपया करके उन्हें वीडियो प्रेषित करें, उन्हें शेयर करें उनके साथ में। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, आपका भी बढ़ेगा, हमारा भी बढ़ेगा, हम सब समृद्ध होंगे। इसी के साथ विदा लेता हूँ। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।